पैरियाा परसनलाइबॉड क कभी भी मुस्लिम कम्यूनिटी के मुस्लिम समाज के लोगों की बैसे के लिए आवास कभी बहतरी के लिए आवाज कभी भी नहीं उठाईव देखें नहीं आपप सरकार से क्या बोलता है कि हमैं खबरिस्तान के लिए पैसा दिया जाए हमारे नूरी मस्जिदे की है, हमने जितनी भी नाम मस्जिदों के सुने हैं, वो कहीं ना कहीं किसी बादशा, किसी मोगर्टी और डिस्पूर्ट प्रॉपर्टी पर किसी भी धरम की कोई भी चीज नहीं हो सकती है, तो यह तो यह मानेंगे नहीं ना, क्यासे मानेंगे, यह मुसल्म अगर आजाए तो मुझे लगता है कि पश्चिम बंगाल से तो पचासी चौरासी नहीं लाखों लाख बांगलादेशी रोहीं इंडिया आपका लाहूरी पेशावरी और पाकिस्तानी निकल जाएंगे लीवें अगर हिंदों के जो एहम तीन धर्म स्थान रहे जिनकी काफी शर्चा रही चाहे हम राम जन भूमी की बात करें क्रिशन जन भूमी या इसे तीन चार ऐसे जन स्थान है या बड़े धार मिक्स ताल है जिसको लेकर काफी लंबे वक्त से चर्चा या कहें कोर्ट में मामला या बहस रहती है आप जो अभी ज्ञान वापी वाला मुद्द किस तरह से देख रहा है क्योंकि अबीते दिनों एसाई सर्वे पर रूप लगा दी गई थे हैं सबसे पहले तुम्हें कहना चाहूंगी मस्जितों का नाम घ्यानवापी संस्कृट कैसे हो सकता है सबसे पहली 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 पहला सवाल है हमने बहुत बड़ी-बड़ी अशा जिले किसी मोगल से टश करता हुआ या मेर बड़ी को पानल टश करता हुआ नाम होता है अमस्जत को संस्कृत नाम एक मस्जद का तो हो ही नहीं किसव रही थी सिफ झीक की महाशिफ की पूजा हो रही कई ऐसे मुसल्मानों को गुंडागर्दी करने की पूरी अनुमती ली जो नहीं होना चाहिए था मैं पूछना चाहती हूँ उन तमाम All India Muslim Personal Law Board के लोगों से आपके चानल के मादियम से क्योंकि अमबर मुझे लगता है कि यह सबसे खुब्सूरत प्लाटफॉर्म है आपका जहां पर मैं दिल खोल के बात कर सकती हूँ बिना हिच के चाहत के और बिना किसी रोग टोप के All India Muslim Personal Law Board जब एक हिंदू पश्चिम बंगाल में आजाम देता है 21 जुलाई 2023 को मात्र साथ दिन पहले तब All India Muslim Personal Law Board कुछ नहीं बोलता है एक हिंदू औरकेस्ट्रा तबला सारंगी के साथ जब आजाम देता है तब कुछ नहीं बोलता है क्योंकि मुझे लगता है कि मुसल्मान मर्दों को आजाम देने से पहले पाक और साफ और वजू करना बहुत जुरूरी होता है ला जब यहां वेस्ट बिंगॉल में जब ए इत की नमाज में आकर के प्रोवोकेटिव और हेट्रेट स्पीच देती है इत की नमाज में तो अल इंडिया मुसलिम पर्सनल लॉबोर्ड को भी ना नाशनल इशूस चाहिए होते हैं जिससे उनकी टीयार्पी बढ़ सके और टीयार्पी के बाद उनके पातिया और आपी जो वर्ड है वो संस्कृत का वर्ड है जो इस्ट्रॉप्चर अंदर पाये जा रहे हैं वो देवी देप्ताओं से रिलेटेड पाये जा रहे हैं 1984 तक महां महाशिक की पूजा हो रही थी अच्छा दूसरी चीज है माल लेजी एक बच्चे को लेकर के आज जम हो रही और इंडिया मुस्लिम पर्सनल लावड और जितनी भी दार्य टूपी वाले हैं जो लुगी उठा उठा करके अभी नाच रहे हैं इस बेटर के हाँ भया एसाई की रिपोर्ट करवा दो अगर आप इतने एडमेंट हैं और इतने इतना बिलीव है आपका कि नहीं वो ग्या पश्ञ जो है कभी सुप्रिम कोर्ट भाग रहा है कभी इलावात भाग रहा है तो मि सप्लिमेंटर लाईक्व wygląda यैं क्भी सप्लिमेंटर एटिशन डाल रहा है है तो इससे तो यह समझ में आ रही है ना कि जिस तरह से आयुद्यया के राम говоря कrait में ASI का रिपोर्ट आया था उसके बाद रामंदर का निर्मान रखा गया तो उसी तरीके से उनको ये बात पता चल चुकी है कि ASI का रिपोर्ट आएगा और हम एकदम फिका जाएंगे और मेरे पास कोई भी बात रहेगी नहीं बोलने के रिए ये All India Muslim Personal Law Board को समझ में आ चुक है देखिए अमें मैं तोड़ा सा डिटेल में और बताऊंगी कि All India Muslim Personal Law Board ने कभी भी Muslim Community के Muslim समाज के लोगों की बहतरी के लिए आवाज कभी नहीं उठाई है कभी भी नहीं उठाई है देखिए ये All India Muslim Personal Law Board सरकार से क्या बोलता है कि हमें खबरिस्तान के लिए पैसा दिया ज जब से श्रीमती मम्ताब एठर जी आई है अर्भो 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 और रुपया खबरिस्तान के लिए दिया जाता है बैं मुझा सेंसलिक तमच में आता है कि जो खबरिस्तान में कभब में षोया है ना उसने रोड़ पर आ करके अपना मुस्तक्बिल बनाना है। और ना ह इसी जगह पर अर्बो रुपया खर्श करने का मतलब क्या होता है यह मुझे समझ में नहीं आता है। All India Muslim Personal Law Board ने आज सक पूरे हिंदुस्तान भी कभी नहीं का कि एक ऐसी यूनिवर्सिटी बनाए जाये जिसमे हमारे हमारे मुसल्मान बच्चियां जो है तालिम्याफता हो अकैडमिक भी और दीनी तालिम भी उनको मिलती रहे। नहीं किया। सौधी अर्भिया के Crown Prince ने एक ऐसी खानून बनाए कि मस्जिद और अपना घर छोड़ करके तुम अगर नमास पड़ोगे तो तुम्हारे उपर एक खानूनी कारवाई की जाएगी। यहां पर नहीं होना चाहिए हिंदुस्तान में। भाई हम संविधान के मानने लोग हैं, हम लोग इंडियान पिनल कोड के मानने वाले लोग हैं, हम संविधान के दाइरे में अपने आपको हर तारी टोपी वाला कहता है कि हम law-abiding citizen है। तो भाई तुम बड़े मुसल्मान हों के सौधी अर्बिया के लोग बड़े मुसल्मान है। सौधी अर्बिया के crown prince ने बताया कि कोई भी loudspeaker में अजान नहीं है। आपको जो कानूनी तरीकर से जो आपको दाइरा दिया गया है वहीं तक आप loudspeaker यूज करेंगे। पैन कराया सौधी अर्बिया के crown prince ने यहां पर बात उठती है तो कह दिया जाता है कि भाई इसलाम खत्रे में है। तो यह चीजों पर discuss करना अंबर हम जैसे पड़े लिखे लड़कियों के लिए बहुत ज़रूरी है। ताकि दस लोग हमारे इस conversation को देखें, confrontation को देखें तो उनको भी पुद्धियांग को ले। कि भाई आप किस बारे में बात कर रहे हैं और क्यों बेतुकी बाते कर रहे हैं। अब मैं आपको बताती हूं कि 1861 में Archaeological Survey of India under the Ministry of Culture, 1861 से इस ASI को इसलिए अस्थापित किया गया, इसलिए बनाया गया, ताकि जितने भी cultural और heritage चीज़े हैं उसको protection दिया जाए। बहुत खुशूरत है भाई। तो आपने 1861 के बाद क्यों नहीं All India Muslim Personal Law Board को सुप्रियम कोर्ट ने पूरी मानियता दी और उनके सारे petitions को बगवर सुना, Chief Justice के bench ने, कई बार Constitution bench पर गया, कई बार Chief Justice bench पर आया, कभी third bench पर गया, लेकिन बगवर हर एक bench ने, राममंदर वाले आयोदिया मैटर को सुना था और तब जाकर के verdict आया, फिर आज मुसल्मान जो खुद को news channel पर बैठ कर कहते हैं, कि नहीं हम हिंदुस सुना के नागरिक है और हम law abiding citizen है, वो black day क्यों मनाते हैं, उसकी बज़ा बता दे मुझे फिर, या तो आप सम्विधान मान लीजिए, और या तो पर यह नोटन की बंद कर दीजिए, दो में से कोई एक काम तो आपको करना पड़ेगा, और अब पहले बोल दीजे, फिर मैं एक सवाल रखूंगे आपके साथ में, अब आती है बात कि यह जो जितने में मुसल्मान के ठेकेदार बने हैं, यह अपनी अपने जगहा पर अपनी सुविधा के हिसाब से सम्विधान और इंडियर पेनल कोड मानते हैं, और अपनी अपनी सुविधा के हिसाब से फिर शरि पर दे दीजी, चलिए दीजिए, मैं मान लूँगी, एक PIL फाइल के जिए सुप्रियम कोड में, और इंडिया मुसलिम पसनल लॉप और और जितने भी मुसल्मान के ठेकेदार है, वो PIL करें कि हम बिसमिल्ला करेंगे, कि मुसल्मान बलातकारियों को हम शरिया के हिसाब से हम सजा देंगे, तब तो कहते हैं कि खानून फैसला करेगा, खानून तैक करेगा, क्योंकि उनको पता है, कि कहीं न कहीं, बिल की संभावना तो हो ली जाती है जी, आचा नाजिया, एक सवाल मेरा आपसे यह है, कि अगर हम समिधान से अलग भी बात करें, तो कोई भी लिटिकेशन वारी प्रॉपर्टी होती है, जगड़े की, कबजे की, ऐसे किसी भी जगह पर मस्जित को हम नहीं बना सकते, वहां पर इबादत नहीं हो सकती, तो उ इस जगह पर नमाज को पढ़ना, रूख देना चाहिए था, या इस तरह के जितनी भी प्लेसे थे, जिनको उक्यूपाई किया गया था, उनको खुद से मुसल्मानों को छोड़ना चाहिए था, यह एक मोरल रिस्पांसिबिलिटी थी, जो मुसल्मानों को करना चाहिए था इस तेश में, बिल्कुल, बिल्कुल सही बात है, मैंने जैसा कि आपको अमर बताया कि 1984 में वहां पर महाशिव की पूजा हो रही है, बज आपते बपुरे तरिते से महाशिव की पूजा हो रही है, अब आता है कि 1985 जो है, उसके बाद वर्शिप आया 1991, इंक्रोश्मेंट यसी तो यह मानेगे नहीं ना, क्यासे मानें यह, यह मुसलमान मानेंगे नहीं, यह बड़े जद्य होते हैं, इंको पता है, कि हम चिल्ला-चिल्ला करके देखिए, और आप डिबेट पर भी बैठते हैं, तो हमारी आवास को चुप करा देने के लिए, क्योंकि हम सच बोले तो हमारे आवास को चुप करा देने के लिए दोचार लोग बहुत तेज बोलते हैं, continue बोलते रहते हैं, बोलते रहते हैं, थाके हम चुप हो जाए, वो तो हम लोग स्टप बढ़ने के हम चुप नहीं होते हैं, तो इसलाम भी यही कहता है, कि अगर कोई जगा जो है, को डिस कि इस बात में तो कोई दो राए नहीं है, देखे, मुसल्मानों ने, हम कहते हैं न, अपने लीगल लांग्विज में, कि चोड जितनी भी चोड़ी कर ले, एक ना एक सुराक तो छोड़ी देता है, तो उसी तरीते से यह मुसल्मानों ने अपने बात को ही कॉन्ट्राडिक और उसने बे इंतहा अनकाउंटेबल अरंग्जेव ने हिंदूों के घरों के लूटपार्ट की थी and हुग ऋब्जीर गुगा करता था है वह दूसरे गोड़े में एक संदूप ले से कुर्टा करें कि तकम विधा पनी लांग्विक कें लीपने लूटावा जाता थायाया उर्दू स्कूल के हिस्ट्री की किताब में हैं यह इस्लामिक हिस्ट्री में हैं तब इनको क्या लगा कि हम बहुत बड़ी बात बता रहे हैं अपने मुगल बादशाखें हम औरंग जेब के की तारीफ कर रहे हैं कि वो कितना ताकतवर था कि उसने एक ही तलवार से च्यालिस हजार हिंदूओं का सरखलम कर दिया है उनको यह नहीं पता था कि आने वाले वक्त में कुछ ऐसे एडुकेटेड और खाबिल लोग आएंगे जो यह पूछेंगे कि खतल करने का मतलब मटरर होता है लूट करने का मतलब दकेटी होती है और खबजा करने का मतलब सब्सक्राइब कि मस्जद हो कैसे सकती है यह तो पॉसिबल नहीं है ना जी तो अभी मैं थोड़ा सो और बोल देती हूं कि क्यों मुस्लिम कम्यूनिटी बरबाद है क्योंकि बच्पन से मदर्से में सिखाया जाता है हिंदू का फिर आप यह कीजिएगा आप हिंदूों को कराईएगा तो आपको जन्नत में बहत्तर वर्जिन गूर मिलेगी उसके बाद पर हम जब अकैडमिक क्वालिफिकेशन के लिए उर्दू स्कूल में पढ़ने के लिए जाते हैं तो वहां पर हिस्ट्री में पढ़ाया जाता है नबाब वाजित अलिशा की तीन सो पैसेट उसके लिए आप दूसरे को अलेश्ट कैसे कर सकते हैं और दूसरे को अब बुनाघार कैसे बना सकते हैं नहीं बना सकते हैं, मैं बार-बार कहती हूं कि सनातन धर्म इसलिए कुपसूरत है, क्योंकि हमने दग्रेट अशोका की हिस्ट्री में पढ़ी, हमने तो नहीं देखा, कि उनकी अयाशी के बारे में बताई गई है, हिंदू सनातन धर्में देवी और देवियों की पुझा की जाती है, उनके चर्नों पे फूल चड़ाया जाता है, ये बजब से सनातनी और हिंदूओ को बताया जाता है तो ज़ाहिर से बात है ना कि उनकी अपर दो है गया ohily को हमारे मुसलमान में बजब से बताया है कि चार जी ये डायबॉलिक माइड इतने दिन तक चल पाएंगे चीज़े तो खुल कर सामने आएंगे जी ये अभियान अगर हम बात करें तो मेरट, सारनपूर, गाजयबाद और यूपी के अलग-अलग शेहरों में चलाया गया और दावाई है कि कई हजार इस तरह के लोग छुपे हुएं जो अवेद गुस्पेट करके उत्तर प्रदेश में रहें अलग कि वेस्पेंगॉल में भी रोहिंग्या मुसल्मानों जो अवेद रूप से रहते हैं उनका एक बड़ा अच्छी खासी population है जो आपर मौजूद है दिली, in fact कश्मीर देश के कई सारे राज्जों में ये अवेद रूप से हैं आप इसको किस तरह से देख रहें क्योंकि आप वेस्पेंगॉल से आती है और इस पूरे मामले पर क्या आपका पूरा टेक है देखिए अब धेड़ साल जैसे ही नर्सी और सीए की बात हुई थी और 311 मेंबर ऑफ पार्लिमेंट के बोटिंग पर सीए को लागू किया गया था तो उसके बात से लेकर के पौना दो साल तक वेस्ट बिंगॉल में नर्सी और सीए के एगेंस्ट में पुरा कैम्प चला था अभी भी यह क्वेस्टन मार्क है और डाउटफुल है कि यह देड़ साल जो कैम्प चलाया गया है पूरे वेस्ट बिंगॉल में इसका इसकी पंडिंग कहां से आई इसको फंड इस ने किया है जस लोगों को लेकर के पांच दिन कैम्प चलाना मूंग की बात नहीं होती है यहां पर लाखों लोगों को लेकर के पश्रिमंगाल में एनर्सी और सीए का कैम्प चलाया गया है और जिस नेता ने चलाया है जावेद अहमत खान ने उनके सिटिजनशिप को डाउटफुल है बिलकुल डाउटफुल है दूसरी बात मैं कहती हूं कि जिस तिन्नमुल कॉ सबसे ज्यादा नेपाल बॉर्डर और एंसी जगों पर आना जाना करते रहते हैं तो यह भी क्वेश्चन मारते हैं क्यूंकि अभी सीमा गुलाम हैदर भी नेपाल बॉर्डर से आई तो आपने जो अभी यूपी की बात करियत पच्छतर से उसका आपड़ा चौरासी पर हो गया है यह अभी मैं एक गहंटे पहले कर देट आपको दियो चौरासी लोग आरेस्ट हो चुके हैं और देखिए इनकी हटकर मी देखिए कि गुजी छोपडी से उठ करके इन्होंने पक्ते मकाम भी बनाने स्टार्ट कर दियो थे और जैसे ही बिलकुल आरेंटी प्रू इन्हों की आपका बंगाल की से मंता सरकार के अंदर से कुछ नेता है जो बंग्लादेशी और पाकिस्तानी और लाहोरी निकल जाएंगे हम दिखी यह वहीं ममता बैनेजियी हैं अंबर जिन्होंने पार्लिमेंट के अंदर स्पीकर के मुँपर पेपर फेख करके मारा था कि एनर्सी करो क्योंकि लेफ प्रंट ने बहुत सारे रोहिंगे और बांगलादेशी मसल्मानों को अपना बोटर बना दिया है, एनर्सी होने से वो सब के सब निकलेंगे, तब ही हम लोग ऐलेक्शन को फैर समझेंगे, यह श्रीमाती ममतव एनर्जी का बैयान था? और पारलिमेंट के अंदर था? और आज वही श्रीमाती ममतव एनर्जी एनर्सी और पे की सरकार के द्वारा इतना खूबसूरत एक कारवाई एक खानूनी कारवाई चल रही है क्योंकि यहाँ पर चीफ मिनिस्टर ऐसी नहीं है इसलिए इतनी लोग को इतना खानून को नहीं मानती है तो इसलिए सेंट्रल को इस चीज पर एक्टिक होना चाहिए और इमेडिये एक जाज कमीटी को बिठा करके बना करके यहाँ पर तक्रीबन सो लोगों की जाज कमीटी बेजनी चाहिए ताके पश्चिम मंगाल में जितने भी रोहिंग्या, मुसल्मान, बांगलादेशी, पाकिस्तानी, लाहौरी, मुसल्मान है उनको उनका बिल्कुल भी हिजाब जो है को चेहरे से मुक से हट जाए और लोगों को सत्त समझने आए बिल्कुल नाजिया अपने एक दम सही कहा है क्योंकि अगर हम अवेद घुस्पेडियों की बात करें तो भारत के सुरक्षा के लिए एक बड़ा खत्रा है और देश के कई राज्यों में इनकी बड़ी संख्या पाई जाती जिसमें से वेस्पेंगॉल है कश्मीर है उत्तर प्रदेश या फिर हम उत्राखंड की बात करें जारकंड बहुत सारे ऐसे स्टेट हैं यहां था कि हम नौर्टीस में भी इस तरह की लोगों की इस पेट अवेद तरीके से देखते हैं जो भारत के लिए बड़ कर देखते हैं